केंद्र की सरकार की कथित श्रम विरोधी नीतियों के खिलाफ बड़ी ट्रेड यूनियनों ने आज देशव्यापी हड़ताल पर बुलाया है और हम आपको अब अलग अलग शहरों की तस्वीरें यहाँ पर दिखाएँगे, जहाँ आप देख सकते हैं कि ट्रेड यूनियनों का हड़ताल शुरू हुआ है। ट्रेन रोकी गई है, नो सीएए नो एनआरसी और साथ ही आग लगाकर भी ये प्रदर्शन प्रदर्शनकारियों का। तो आज के BharatBandh की तस्वीरें हैं और इन तस्वीरों को देखने के बाद आप अंदाजा लगा सकते हैं कि असर किस तरह से देखने को मिला है और इन प्रदर्शनकारियों ने किस तरह से आम लोगों के लिए कहीं ना कहीं मुश्किलें पैदा की। तो पश्चिम बंगाल, हैदराबाद, मुंबई, इसके साथ ही चंडीगढ़ और दिल्ली और लखनऊ की ये तस्वीरें हैं। हड़ताल का असर इन छह तस्वीरों में आप साफ देख सकते हैं। पश्चिम बंगाल में जहाँ आग लगाकर प्रदर्शन किया गया, ट्रेन रोकी गई और बसों में भी तोड़फोड़ की गई। तो हैदराबाद में भी कुछ इस तरह का नजारा जहाँ पर प्रदर्शनकारी प्रदर्शन करते हुए नजर आए और मुंबई में जो प्रदर्शन हुआ उसके चलते घंटों तक जाम की स्थिति वहाँ पर बन गई। वहीं चंडीगढ़ में भी बसों को रोका गया है और ट्रेनों को रोका गया है। वहीं दिल्ली में भी हंगामा हुआ है, प्रदर्शनकारी यहाँ पर हंगामा करते नजर आए, नारेबाजी करते हुए आए अपनी मांगों को लेकर। वहीं लखनऊ में भी इस प्रदर्शन की तस्वीरें कि आखिरकार असर किस तरह से लखनऊ में भी BharatBandh का देखने को मिला है। तो छह तस्वीरें अपने आप में ही बतला रही हैं देश के अलग-अलग राज्यों की ये तस्वीरें, जिसका असर आज BharatBandh के दौरान कैसा रहा। तो हंगामा हुआ, नारेबाजी हुई, ट्रेन रोकी गई, बसों में तोड़फोड़ की गई और सरकार से उनकी नीतियों को लेकर सवाल यहां पर उठाए जा रहे हैं। साथ ही नो सीएए नो एनआरसी का जिक्र भी यहां पर किया जा रहा है। तो ये छह तस्वीरें हैं अलग-अलग राज्यों की। आग लगाकर भी प्रदर्शन यहां पर प्रदर्शनकारियों का देखा गया, लेकिन सबसे ज्यादा असर पश्चिम बंगाल में देखने को मिला है। तो 10 केंद्रीय ट्रेड यूनियन जिनकी हड़ताल है और कई संगठन इनका इस दौरान ये समर्थन भी कर रहे हैं। तो BharatBandh का असर, BharatBandh बुलाया गया, कई हिस्सों में प्रदर्शन हो रहा है। आर्थिक और जन विरोधी नीतियां केंद्र सरकार की, जिनके खिलाफ ये प्रदर्शन किया जा रहा है, BharatBandh बुलाया गया है। लेकिन जैसा कि आपको बताया, बंगाल में इसका सीधा असर यहाँ पर, और राहुल गांधी भी कहीं ना कहीं इस समर्थन को, इस बंद को, BharatBandh को समर्थन करते हुए भी नजर आए हैं। ट्वीट यहाँ पर उन्होंने आज सुबह किया था BharatBandh को लेकर और कहा था कि वो सभी के साथ हैं, संगठनों के साथ हैं।